साथियों, इतिहास में इस प्रकार का और इतने बड़े स्तर का टिका करना भ्यान पहले कभी नहीं चलाया गया है। ये भ्यान कितना बड़ा है इसका अंदाज आप सिर्फ पहले चरण से ही लगा सकते हैं। दुनिया के सो से भी जादा ऐसे देश हैं जिनकी संख्या 3 करोड से कम है। और भारत वेक्सिनेशन के अपने पहले चरण में ही 3 करोड लोगों का टिका करन कर रहा है। दूसरे चरण में हमें इसको 30 करोड की संख्या तक ले जाना है। जो बुजूर्ग हैं, जो गंभीर बिमारी से ग्रस्त हैं, उन्हें वो अगले वाले चरण में ठीका लगेगा। आप कल्पना कर सकते हैं, तीस करोर की आबादी से उपर के दुनिया के सिरफ तीन ही देश हैं, खुद भारत, चीन और अमेरिका। और कोई भी देश ऐसा नहीं है, जिनकी आबादी इन से ज़्यादा हो, इसलिए भारत का टीका करन अभ्यान इतना बड़ा है, और इसलिए ये अभ्यान भारत के सामर्त को दिखाता है। और मैं देश वाजियों को एक और बात कहना चाहता हूँ, हमारे वेज्ञानिक, हमारे एक्सपर्स, जब दोनों मेड इन इंडिया वैक्सीन की सुरक्षा और प्रभाव को लेकर आस्वस्त हुए, तभी उन्होंने इसके इमर्जेंसी उप्योग की अनुमती दी है। इसलिए देश वाजियों को किसी भी तह के प्रपेगंडा अफवाएं दूस प्रचार से बच कर रहना है। साथियों, भारत के वैक्सीन वैज्ञानिक, हमारा मेडिकल सिस्टिम भारत की प्रक्रिया की पूरे विश्व में बहुत विश्वस नेता है। और पहले से हैं, हमने ये विश्वास अपने ट्रेक रिकॉर्ड से हासिल किया है। मेरे प्यारे देश वास्यों, हर हिंदुस्तान इस बात का गर्व करेगा कि दुनिया भर के करीब साथ प्रतिशत बच्चों को जो जीवन रक्षक टीके लगते हैं, वो भारत में ही बनते हैं। भारत की सक्त वैज्ञानिक पक्रियाओं से ही होकर के गुजरते हैं। भारत के वैज्ञानिकों को और वैक्सिन से जुड़िये हमारी विशसग्यता पर दुनिया का इविश्वास मेड इन इंडिया कोरोना वैक्सिन में और मजबुद होने वाला है। इसकी कुछ और खास बाते हैं जो आज मैं देश्वास्यों को जुरूर बताना चाहता हूं। ये भारतिये वैक्सिन विदेशी वैक्सिनों की तुन्ना में बहुत सस्ती हैं और इनका उप्योग भी उतना ही आसान है। विदेश में तो कुछ वैक्सिन ऐसी हैं जिसकी एक डोज पांच हजार रुपिया तक में हैं और जिसे माइनस सेवन्टी डिग्री तापमान में फ्रीज में रखना होता है। माइनस सेवन्टी डिग्री वहीं भारत की वैक्सिन ऐसी तक्रीक पर बनाई यही हैं जो भारत में बरसों से ट्राइड़ और टेस्टेड है। इप वैक्सिन स्टोरेज से लेकर ट्रांस्पोर्श्टेशन तक भारतियस थितियों और परिस्तियों के अनुकूल है। यही वैक्सिन अब भारत को कोरोना के खिलाब लड़ाई में निर्नायक जीत दिलाएगी। साथियों कोरोना से हमारी लड़ाई आत्म विस्वास और आत्म दिर्भरता की रही है। इस मुश्किल लड़ाई से लड़ने के लिए हम अपने आत्म विस्वास को कमजोर नहीं पढ़ने देंगे। यह प्रण हर भारतिये में दिखाई दिया है। संकत कितना ही बड़ा क्यों नहीं हो। देश्वास चोने कभी आत्म विस्वास खोया नहीं। जब भारत में कोरोना पहुचा तब देश में कोरोना टेस्टिंग की एक ही लेब थी। हमने अपने सामर्थ पर विश्वास रखा और आज 2300 से ज्यादा लेब्स का नेटवर्क हमारे पास है। शरुआत में हम मास्क, PPE कीट, टेस्टिंग कीट्स, वेंटिलेटर्स जैसे जरूरी सामान के लिए भी विदोशों पर निर्भर थे। आज इन सभी सामानों के निर्मार में हम आत्म निर्भर हो गए हैं और इनका निर्याद भी कर रहे हैं। आत्म विश्वास और आत्म निर्भरता की इसी ताकत को हमें टीका करन के इस दौर में भी ससक्त कर रहा है।